कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात apne Desh Ki। देश की अर्थव्यवस्था में निवेश का बहुत बड़ा हाथ होता है और निश्चित रूप से निवेश के माध्यम से ही देश की अर्थव्यवस्था आगे बढ़ती भी है, क्योंकि अगर जब निवेश नहीं होगा तो फंड नहीं आता है और फंड आता है तो तमाम तरह के रोजगार उत्पन्न होते हैं, रोजगार उत्पन्न होते हैं तो जीडीपी भी बढ़ती है और प्रदेश में निवेश का जो माहौल बनता है उसके कारण जो गतिविधि होती है सरकार की वो भी तीव्र गति से आगे बढ़ती हैं। क्योंकि अगर अर्थव्यवस्था को सुचारू रूप से जारी रखना है तो उसके लिए पैसे का होना बहुत ज़रूरी है। आपको राजस्व माध्यमों से, अन्य माध्यमों से आपको पैसा तो आता है, पर वो पैसा बजट के माध्यम से, अलग-अलग मदों के माध्यम से बट भी जाता है और देश के या प्रदेश के आर्थिक विकास के लिए आपको फंड की जरूरत पड़ती है और उसका संकल्प भी बनाना पड़ता है और उसके लिए निवेश से बेहतर कोई विकल्प नहीं है। यूं तो हमारे देश में निवेश की कोई अलग पटकथा नहीं होती थी और अलग-अलग कंपनी आती थी, क्योंकि देश में लगातार जो कंपनियां हैं वो बहुराष्ट्रीय कंपनियां लगातार लगी हुई हैं, काम भी कर रही हैं, उनके प्लांट भी लगे हुए हैं और रोजगार के अवसर भी दिए जाते हैं और साथ ही साथ अर्थव्यवस्था में भी वो अग्रणी है और कहीं ना कहीं निवेश के माध्यम से रोजगार के लिए, अर्थव्यवस्था के लिए, जीडीपी के लिए उपयोगी साबित होती हैं, क्योंकि जो निर्यात की वस्तुएं हैं वो भी बेहतर होती हैं और आयात के माध्यम से जो हम मंगाते हैं उसका भी लाभ कहीं ना कहीं इस निवेश के माहौल से बनता है। अब अगर हम यहाँ बात करें कि निवेश पहले होता कैसे था, तो देश में पहले निवेश जो कंपनियां आती थी वो यहाँ की सरकारों के साथ, प्रदेश की सरकारों के साथ एमओयू करती थी और एमओयू के माध्यम से यहाँ पर उनका एक प्रकार से पारस्परिक मेलजोल होता था और एक संधि के माध्यम से, एक समझौते के माध्यम से यहाँ पर काम शुरू होता था। कुछ शर्तें होती थी जो कि देश की होती थी, प्रदेश की होती थी। उन शर्तों को मानने पर उन कंपनियों को यहाँ पर जगह से लेके और तमाम व्यवस्थाओं को उपलब्ध करा दिया जाता था कि आप आराम से यहाँ पर business कर सके, आप आराम से यहाँ पर व्यवसाय कर सके और यहाँ के लोगों को रोजगार भी मिले और साथ ही साथ यहाँ का निवेश भी बढ़े और अर्थव्यवस्था भी यहाँ पर मजबूत हो। तो यहाँ पर जो निवेश था वो अलग-अलग माध्यमों से आता था। मैंने आपको बताया कि अलग-अलग देश से, अलग-अलग राज्यों से लोग आते थे और राज्यों के माध्यम से, देश के कई तरह की शर्तों के माध्यम से बाद जो निवेश होता था उसके बाद जो अर्थव्यवस्था की जो गाड़ी थी वो लगातार चलती रहती थी। बड़ी-बड़ी कंपनियां हिंदुस्तान में हैं जो कि चाहे हम पेयजल के जो पेय ड्रिंक की कंपनी माने, और चाहे सैमसंग माने, मोबाइल की कंपनियां माने, चाहे कि बड़ी बड़ी टीवी कंपनियां माने, चाहे बड़ी बड़ी आपकी जो रक्षा की है कंपनियां उनकी माने, चाहे हैंडलूम की कंपनियां माने, तो बड़ी बड़ी कंपनियां हिंदुस्तान में है वो लगातार काम कर रही हैं। पर कुछ समय से हम देख रहे हैं कि निवेश को लेकर जो केंद्र सरकार है और राज्य सरकार है बहुत गंभीर हो चुकी है और निवेश के लिए अब वो एक बाकायदा निवेश का माहौल तैयार कर रही हैं और साथ ही साथ इजी ऑफ डूइंग business की एक पटकथा तैयार कर दी गई है कि आपको इस राज्य में आप आराम से अपना निवेश कर सकते हैं, आराम से अपना व्यवसाय कर सकते हैं और राज्य की अर्थव्यवस्था में तो हाथ बटाएंगे बताएंगे, साथ ही रोजगार के अवसर भी पैदा करेंगे। तो यहाँ पर शुरू हुआ है इन्वेस्टर समिट का दौर। अब तक देश में करीब करीब बारह से तेरह इन्वेस्टर समिट हो चुकी हैं और लगातार अलग अलग राज्य इन्वेस्टर समिट कराते हैं। इन्वेस्टर समिट की जो पर्पज क्या उद्देश्य क्या होता है, वो उद्देश्य ये होता है कि जो बाहरी निवेशक है उनको अपने राज्य के प्रति आकर्षित करना कि आइए और हमारे राज्यों में निवेश करिए, अलग अलग परियोजनाओं में निवेश करिए और यहाँ पर आप भी कमाइए और साथ ही साथ हमारे राज्य की अर्थव्यवस्था में योगदान करिए और साथ ही साथ रोजगार के अवसर भी पैदा करिए। भाई कोई कंपनी आएगी फायदे के लिए आएगी, तो यहाँ पर उसको बाजार देखना चाहिए और व्यवस्था देखनी चाहिए कि कौन कौन सी व्यवस्थाएं आप देश में अपने राज्य में उस कंपनी को लिए दे रहे हैं। इजी ऑफ डूइंग business एक एक समय एक शब्द बन गया है और इसी के तहत काम किया जा रहा है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें इन्वेस्टर समिट की, मध्य प्रदेश में भी हुई है, राजस्थान में भी हुई है, कर्नाटक में भी हुई है और उत्तराखंड में भी हुई है। मायने कितने हुए, कितने निवेश आया, कितना लाभ हुआ, कितनी योजना धरातल पर उतरी, वो अलग बात है। पर यहाँ पर इन्वेस्टर समिट के माध्यम से निवेश के अनुकूल माहौल बनाना, ये सब में बड़ी प्राथमिकता होती है और ये काम यहाँ इन राज्यों में किया गया। अब हम बात करते हुए देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश, यानी आबादी के हिसाब से सबसे बड़ा राज्य है, चौबीस से पच्चीस करोड़ की आबादी है और उस आबादी के बीच में इजी ऑफ डूइंग business के दूसरे पायदान पर पहुंचना बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जाएगी। जी हाँ, उत्तर प्रदेश इस समय इजी ऑफ डूइंग business में भारत में दूसरे पायदान पर पहुंच चुका है और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अपने दूसरे कार्यकाल में संकल्प ले चुके हैं कि अब हमारी जो प्राथमिकता है वो इजी ऑफ डूइंग business में उत्तर प्रदेश को प्रथम स्थान पर लाने की है। यानी देश में अगर आप कहीं निवेश करना चाहते हैं, कोई कंपनी निवेश करना चाहती है, तो सबसे पहले वह उत्तर प्रदेश की तरफ देखेंगे कि उत्तर प्रदेश में निवेश करने के बेहतर विकल्प हैं और वहाँ पर बेहतर व्यवस्था है। चाहे जो मानक की बात करें या अर्हता की बात करें रोजगार परक लोगों की बात करें, व्यवस्थाओं की बात करें, जमीन की बात करें और संसाधनों की बात करें, तो इसमें बेहतर कि कई राज्य अलग अलग सुविधाएं देते हैं। जैसे अगर हम बताएं, बात करें हिमाचल प्रदेश की, तो वहाँ पर बड़ी कम, बड़ी संख्या में वहाँ पर दवाइयों कंपनी, फार्मा कंपनी वहाँ पर है, जो कि उत्तर प्रदेश में अभी यहाँ नहीं है ज़्यादा। वहाँ पर बड़ी संख्या में फार्मा कंपनी, क्योंकि वहाँ पर जो फार्मा कंपनियाँ हैं उनको टैक्स फ्री कर दिया गया है। एक ऐसी व्यवस्था की गई है जिससे कि फार्मा कंपनियों का ध्यान उस तरफ जाता है और लगातार हिमाचल प्रदेश में इस तरह की व्यवस्था की गई है। नाहर में, बद्दी में तमाम बड़े बड़े फार्मा प्लांट हैं, बड़ी बड़ी कंपनियों के वहाँ दवाइयाँ बनती हैं। वो दवाइयाँ जो कहीं ना कहीं कर्नाटक में बनती हैं, मुंबई में बनती हैं, तो हिमाचल प्रदेश, उत्तर भारत के हिमाचल प्रदेश में ही बनती हैं और ये बड़ी उपलब्धि है। तो कहीं ना कहीं अब इस माध्यम से यहाँ ये प्रयास किया जा रहा है कि किस तरह ईजी ऑफ डूइंग business को बेहतर किया जाए, जिससे कि निवेश हमारी तरफ, राज्य की तरफ आए। अभी उत्तर प्रदेश दूसरे पायदान पर है और उसको पहले पायदान पर लाने की संकल्प यहाँ पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने अपने दूसरे कार्यकाल के दौरान ले लिया है। इसके अगर इसके अलावा अगर संकल्प की बात करें तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का सबसे बड़ा संकल्प यह है, उन्होंने कहा है कि हम प्रदेश में एक ट्रिलियन एक डॉलर की इकोनॉमी बनाने की तरफ जा रहे हैं। बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि ऐसी उपलब्धि हासिल करना बहुत बड़ी बात होगी, ये ऐतिहासिक पल होगा। खैर, अलग अलग माध्यमों से उत्तर प्रदेश को बेहतर किया जा रहा है। अगर हम बजट की बात करें तो इस बार उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा बजट पेश किया गया, छह लाख से ज़्यादा बजट था। हालांकि विपक्ष का आरोप प्रत्यारोप रहे, पर यहाँ पर जो बजट पेश किया गया वो अपने आप में एक ऐतिहासिक क्षण था और ऐतिहासिक बजट यहाँ पर पेश किया गया। पर यहाँ पर जिस तरह से हम देख रहे हैं कि यहाँ पर लगातार इन्वेस्टर समिट हो रही हैं। अगर हम पहले कार्यकाल की बात करें तो फरवरी 21-22 2018 में इन्वेस्टर समिट की गई। उसके बाद जुलाई 2018 में ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी की पहली स्टेज हुई, पहला चरण हुआ और लगभग लगभग चार दशमलव अट्ठाईस करोड़ का, लाख करोड़ का वहाँ पर इन्वेस्टमेंट आया, जिसमें लगभग लगभग तीन दशमलव अट्ठाईस करोड़ की योजनाएं इस समय धरातल पर हैं और काम कर रही हैं। उसके बाद अगले साल कोरोना महामारी की त्रासदी के पहले जुलाई 2019 में ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी दूसरी हुई और इसमें पचास हजार से ज़्यादा का निवेश यहाँ पर आया और योजनाओं पर काम होना शुरू हुआ। इसके बाद जब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को जनता ने दोबारा इस महत्वपूर्ण राज्य की कुर्सी के बैठाया, उसके बाद उन्होंने संकल्प लिया कि हम लगातार जनता के लिए काम करेंगे। जनता ने सैंतीस साल के पुराने मिथक को तोड़ते हुए भारतीय जनता पार्टी को दोबारा सत्ता की कुर्सी पर आसान किया है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को दोबारा यहाँ पर सर्वोच्च कुर्सी पर बैठाया है। इसलिए हम जनता के लिए काम करेंगे और अपने दूसरे कार्यकाल की शुरुआत से ही वो लगातार अलग पटकथा पटकथा के तहत काम कर रहे हैं।
सौ दिन का रोड मैप, छह महीने का रोड मैप, तीन महीने का रोड मैप, एक साल का रोड मैप, तीन साल का रोड मैप। यहाँ तक कि उन्होंने ये भी कह दिया कि जो हमने जनसंकल्प लिया था विधानसभा चुनाव 2022 को लेके, वो हम 25 तक 27 तक नहीं ले जाएंगे। हमारी उपलब्धि ये होगी कि उस संकल्प को हम 2024 तक खत्म कर दें, यानी लोकसभा चुनाव के पहले हम इस संकल्प को खत्म कर देंगे। जो हमने संकल्प लिया था संसाधनों को देने का, व्यवस्थाओं को देने का, सुविधाओं को देने का, वो संकल्प हम कोशिश करेंगे कि दो साल में ही इसको खत्म कर देंगे। तीन साल के लिए आगे अलग व्यवस्था बनाई जाएगी, अलग रूपरेखा बनाई जाएगी। तो इसी के तहत संकल्प लिया जा रहा है और काम भी किया जा रहा है। तो मैं बता रहा हूं कि यहाँ पर जो तीसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी जिसका कल यहाँ पर आयोजन किया जाना लखनऊ में, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में यहाँ पर आयोजन होगा। और इस आयोजन की शुरुआत जो होगी वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे, क्योंकि उनका भी कहना यही है कि जब देश आर्थिक मोर्चे पर मजबूत होगा तभी विश्वगुरु की तरफ हम चलने के लिए लायक होंगे। और इसी के तहत लगातार हम देख रहे हैं कि काम हो रहा है और उत्तर प्रदेश में एक ऐतिहासिक पल बनाया जा रहा है और कहा जा रहा है अस्सी हजार करोड़ से ज़्यादा की योजनाओं पर यहाँ पर निवेश होगा और शिलान्यास होगा और यहाँ पर पटकथा तैयार की जाएगी। कहा जा रहा है कि 10 से ज़्यादा देश इस कार्यक्रम में शिरकत करेंगे और 10 से ज़्यादा देश के प्रतिनिधि, कंपनियों के लोग यहाँ पर आएंगे और बड़ा निवेश यहाँ करते जाएंगे। एक, एक रिपोर्ट के मुताबिक, और इस समय जो एक रिपोर्ट है उसके मुताबिक ये कहा जा रहा है कि विश्व की 25% कंपनियों की जो पहली पसंद है वो भारत बन चुका है। और मैंने आपको बताया कि उत्तर प्रदेश में इस समय ईजी ऑफ डूइंग business दूसरे स्थान पर है और जब Uttar Pradesh ease of doing business में पहले स्थान पर आएगा तो निश्चित रूप से जो 25% जो कंपनियां विश्व की जो पसंद कर रही हैं भारत को, तो कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश में अपने निवेश को जरूर बढ़ाएंगी, लाभ मिलेगा। अगर हम इस, इस ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी की बात करें तो यहाँ पर बताया जा रहा है रिपोर्ट के मुताबिक कि 500 करोड़ की ज़्यादा टर्नओवर की कंपनियां हैं वो लगभग लगभग तैंतालीस हजार करोड़ से ज़्यादा का यहाँ पर निवेश करती नजर आएंगी। तो वहीं 100 करोड़ से लेकर 499 करोड़ के टर्नओवर यहाँ पर विभाग की, यानी बांटा गया है, तो 100 करोड़ से लेकर 499 करोड़ तक के निवेश की जो निवेश है वो लगभग लगभग 24 से 25 करोड़ का रहेगा। तो यहाँ पर जो लाभ देखने वाला है वो ये होगा कि जब इतनी कंपनियां आएंगी तो निश्चित रूप से निवेश बढ़ेगा, निवेश बढ़ेगा तो यहाँ पर रोजगार के अवसर खुलेंगे और देश का युवा जो कहीं ना कहीं स्वरोजगार के लिए और अच्छे रोजगार के लिए खोजबीन कर रहा है, खोज कर रहा है, परेशान हो रहा है, क्योंकि सरकारी नौकरियां इतनी नहीं है कि सारे युवाओं को, सारे लोगों को रोजगार मिल जाए। तो यहाँ पर प्रयास है कि रोजगार मिले और रोजगार के लिए स्किल्ड लोग चाहिए और लगातार कौशल विकास के माध्यम से यहाँ पर लोगों को स्किल्ड भी किया जा रहा है। ये सरकार की प्राथमिकता है कि लोग स्किल्ड रहे, जिससे आने वाले समय में जो कंपनियां आएंगी उनको स्किल लोग मुहैया कराया जा सके।
कई प्रकार के होते हैं, स्किल्ड होते हैं, सेमी स्किल्ड होते हैं और जो लेबर कैटेगरी के होते हैं। जो स्किल्ड होते हैं उनका अलग वेतनमान होता है, सेमी स्किल्ड का अलग होता है, लेबर कैटेगरी का अपना अलग वेतनमान होता है, पर रोजगार तो रोजगार होता है। तो और जो यहाँ पर निवेश हो रहा है वो IT sector में हो रहा है, इलेक्ट्रॉनिक्स में हो रहा है, हथकरघा उद्योग में हो रहा है, हैंडीक्राफ्ट में हो रहा है, डिफेंस में हो रहा है, एरोस्पेस में हो रहा है, एमएसएमई में तमाम हो रहा है और ओडीओपी के माध्यम से भी हो रहा है। तो यहाँ पर जो निवेश है उसके अलग अलग विभाग है, अलग व्यवस्थाएं हैं और उन व्यवस्थाओं में लगातार कंपनियां आकर्षित हो रही हैं। हम बात करें कनाडा की बात करें, सिंगापुर की बात करें, जर्मनी की बात करें, अमेरिका की बात करें, यूके की बात करें और जापान की बात करें, चीन की बात करें, तो तमाम कंपनियां यहाँ पर आकर्षित हो रही हैं और वो चाहती हैं कि आने वाले समय में हम यहाँ निवेश करें और जिसके लिए उत्तर प्रदेश में पटकथा तैयार कर दी गई है, ground breaking ceremony three, phase three, जिसका कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उद्घाटन करेंगे। और कहा जा रहा है देश के नामचीन उद्योगपति जिनमें बड़ी बड़ी कंपनियों के प्रतिनिधि हैं, मालिक हैं, वो इस कार्यक्रम में आएंगे, जिसकी तैयारियां उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में जोरों से है। वह बड़ा कार्यक्रम है और बड़ा कार्यक्रम इसलिए है जब देश का सबसे आबादी वाला राज्य में कुछ अच्छा होता तो कहीं ना कहीं उसका लाभ देश को मिलता है। क्योंकि अगर देश की हम जीडीपी की बात करें तो आठ दशमलव तीन प्रतिशत की जो भागीदारी है वो उत्तर प्रदेश की है लगभग, और ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। देश की जीडीपी में आठ दशमलव तीन प्रतिशत के लगभग की भागीदारी उत्तर प्रदेश की है, अपने आप में बड़ी बात है। यूँ तो बारह तेरह समिट हुई हैं, कई राज्यों में समिट हो रही हैं, पर उत्तर प्रदेश की समिट की बात अलग है क्योंकि इस समिट के माध्यम से बहुत बड़ा कीर्तिमान स्थापित होता है और कहीं ना कहीं निवेश का ऐसा माहौल बनता है कि उत्तर प्रदेश लगातार संकल्पित रूप से आगे बढ़ रहा है। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद कह चुके हैं कि ईजी ऑफ डूइंग business में 2000 जो, जो हमारा दूसरा पायदान है 2022 में, उस पायदान को आगे बढ़ाकर हम एक पहले पायदान पे आएंगे। तो ये तो बात रही निवेश की, और ये बात रही ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी की। पर कुछ चीजें ऐसी हैं जिन पर भी आज भी हमको सोचना बाकी है और इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं जरूर सरकार को और आम लोगों को इसकी तरफ जरूर बताऊंगा कि हम निवेश तो करते हैं और व्यवस्था बनाते हैं, पर कुछ चीजें ऐसी हैं जिनमें अभी भी मानकता के जो अनुरूप है वो काम नहीं हो पाता है, क्योंकि यहाँ पर एमओयू साइन करना ही प्राथमिकता नहीं होती है, यहाँ पर उसका प्रॉपर फॉलोअप होना चाहिए, किसने क्या एमओयू साइन किए, उस पर कितना काम हुआ। हालांकि दूसरे कार्यकाल में योगी आदित्यनाथ लगातार सक्रिय हैं और हर योजना की यहाँ पर समीक्षा हो रही है और जब समीक्षा होगी तो यहाँ पर मेरे ख्याल से कोई योजना ऐसी नहीं बचेगी जिस पर कि काम बेहतर तरीके से ना हो। तो यहाँ पर योजनाओं की समीक्षा होना बहुत जरूरी है और साथ ही साथ ये भी रहेगा कि कितने योजना धरातल पर उतरी है और उनका एक समय दिया गया है।
और साथ ही साथ ये भी होना चाहिए कि जहां पर जो संसाधन सबसे पास मिले, कि अगर आपको चमड़ा उद्योग के लिए कोई कंपनी आ रही है तो निश्चित रूप से वो चमड़ा उद्योग आगरा या कानपुर के पास रहे, जिसे आपको चमड़ा आराम से उपलब्ध हो पाए। तो यहाँ पर ये रूपरेखा ये बनानी पड़ेगी कि जिस एरिया में जो संसाधन आपको चाहिए है वो संसाधन आपको उस एरिया के पास मिले और वहाँ पर आपको जगह और और साथ ही साथ यहाँ पर जगह भी बनाई जाए। और साथ ही साथ तमाम ऐसी जगह है जहाँ पर अभी भी इंडस्ट्रियल हब नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि हम इस देश को इन्वेस्टमेंट हब बनाएंगे, उत्तर प्रदेश को इन्वेस्टमेंट हब बनाएंगे, पर देश के जो देश के महत्वपूर्ण राज्यों में एक उत्तर प्रदेश के कई क्षेत्र ऐसे हैं जहां पर अब भी इंडस्ट्रीज नहीं है। मैं जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं बुंदेलखंड क्षेत्र की, जहां पर कहा जाता है कि हाँ संसाधन बहुत अच्छे हैं, सारी व्यवस्थाएं हैं, आबोहवा अच्छी है और बहुत मेहनती लोग हैं, तो पर वहां पर जो इंडस्ट्रीज है उतनी नहीं है। यूपी यूपी एसआईडीसी वहां विकसित नहीं है, जगह नहीं है, संसाधन नहीं है। हालांकि झांसी के आसपास अभी डिफेंस कॉरिडोर की स्थापना हुई है, वहां पर काम चल रहा है, पर वो बुंदेलखंड क्षेत्र के लिए अभी फिलहाल नाकाफी है, क्योंकि झांसी जैसी जगह है जो कि देश के सेंट्रल में पड़ता है, उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में महत्वपूर्ण जिला है झांसी। झांसी हो गया आपका, ललितपुर हो गया, बांदा, और अभी भी वहाँ पर लोग लगातार, चूंकि वहाँ पर कोई रोजगार नहीं है, रोजगार के अभाव में वहाँ पर मुंबई, महाराष्ट्र, दिल्ली, गुजरात जाकर नौकरी कर रहे हैं, पलायन कर रहे हैं, और जिससे कहीं ना कहीं वहाँ की जो आर्थिक स्थिति है वो भी खराब हो रही है। साथ ही साथ वहाँ पर गांव के गांव खाली हो रहे हैं और जो एक नैतिक व्यवस्थाएं होती हैं गांव देहात की, शहरों की, वो भी खराब हो चुकी है और घरों में वहाँ पर सन्नाटा पसरा हुआ है। तो यहाँ पर अगर हम पलायन को रोकेंगे, अगर हम किसी क्षेत्र को विकसित करते हैं इंडस्ट्रियल रूप में, तो यहाँ पर मेरा मानना यह है कि हम जो भी निवेश आता है उस निवेश को बारी बारी से बांटें और प्राथमिकता के तौर पर उन क्षेत्रों को देखें जहां पर अब तक विकास नहीं हो पा रहा है, क्योंकि विकास बहुत जरूरी है और विकास के माध्यम से ही हम आगे बढ़ सकते हैं। और आपको उन प्रदेशों को, प्रदेश के उन क्षेत्रों को चुनना है जहां पर अब तक इंडस्ट्रीज ठीक से स्थापित नहीं हो पाई हैं। मेरा मानना यह है बुंदेलखंड क्षेत्र में मेहनत करनी पड़ेगी, पश्चिम क्षेत्र में मेहनत करनी पड़ेगी और पूर्वांचल क्षेत्र में भी हमको इंडस्ट्रीज लगानी पड़ेगी, जिससे कि आने वाले समय में हम बेहतर कल का निर्माण कर सकें। क्योंकि जब आप इंडस्ट्रीज लगाएंगे, निवेश कराएंगे, तो वहां पर रोजगार के अवसर बढ़ेंगे और जो लोग बेचारे आपके गोवा जा रहे हैं, गुजरात जा रहे हैं, दिल्ली जा रहे हैं और मुंबई जा रहे हैं काम करने के लिए, वो भी काम कर सकेंगे और वो वो अपनी रोजगार अपने ही जिले में, अपने ही गांव में, अपने लोगों के बीच कर सकेंगे। ये लाभ भी मिलेगा और साथ ही साथ अर्थव्यवस्था भी सही होगी, क्योंकि अगर पलायन ही विकल्प होगा तो देश की आधी आबादी कहीं ना कहीं जाके सेट हो जाएगी और वहां पर तो स्थिति गंभीर होगी, पर जो अन्य जगह होंगी वो खाली रहेंगी। तो यहाँ पर जनसंख्या अनुपात भी बराबर रहना बहुत आवश्यक है।
अगर कोई राज्य है, अगर कोई क्षेत्र है किसी राज्य का वो पिछड़ा हुआ है तो उसको आगे कैसे बढ़ाना है। सबसे पहले तो उसकी जिम्मेदारी होनी चाहिए कि सारी सरकारी योजनाओं का बेहतर लाभ मिले, सारी योजनाओं की वहाँ समीक्षा हो और साथ ही साथ जो भी निवेश आता है, जो भी सबमिट होती है, जो भी इंडस्ट्रीज बनाने का वहाँ पर जो एक संकल्प होता है सरकार का, उन उन क्षेत्र में, उस एरिया में ज़रूर डेवलप किया जाए, जिससे आने वाले समय में वहाँ के निवासियों को संघर्ष ना करना पड़े और जीविका चलाने के लिए यहाँ वहाँ संघर्ष ना करना पड़े, अन्य अन्य राज्यों में ना जाना पड़े, जिससे नैतिक व्यवस्था भी ठीक रहे, जनसंख्या अनुपात भी ठीक रहे, सामाजिक व्यवस्था भी ठीक रहे और लोग अपनी धरती को छोड़कर दूर ना जा पाए। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।